जय हिंद दोस्तों, एक और वीडियो में आप सबका स्वागत करता हूं। दोस्तों यहां पे इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक की एक और वैकेंसी आई है, ठीक है। यहाँ इससे पहले ग्रामीण डाक सेवक की अड़तीस हज़ार नौ सौ छब्बीस पोस्ट की वैकेंसी आई थी। यहाँ पे दोस्तों इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक ने एक और वैकेंसी निकाली है जिसमें झारखंड की भी वैकेंसी शामिल है। तो यहाँ पे दोस्तों हम लोग डिटेल में थोड़ा सा इस वैकेंसी को जो है एनालाइज करेंगे, आप लोग वीडियो में बने रहिएगा, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों देखिए कि ये जो वैकेंसी है ये 10 मई से स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। 10 मई से स्टार्ट होगी और कब तक चलेगी तो 20 मई तक, ठीक है। यानी कि 10 ही दिनों का यहाँ पे आप लोग को समय मिलेगा इस वैकेंसी को भरने के लिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे देखिए एक चीज़ और दिया गया है कि आप लोग का जो डेट ऑफ एग्जामिनेशन है, यानी कि इसका जो एग्ज़ाम होगा वो जून 2022 में आप लोग का यहाँ पे हो जाएगा। यानी इसके बाद डिक्लेरेशन ऑफ रिजल्ट, तो रिजल्ट जून 2022 में यहाँ पे जो बैंक की जो वेबसाइट है वहाँ पे ये अपलोड कर दी जाएगी, ठीक है। चलिए आगे यहाँ पे देखते हैं। देखिए इसके बाद यहाँ पे देखिए पे स्केल दिया गया है कि इस वैकेंसी को दोस्तों आप लोग जब भरिएगा तो इसका जो शुरुआती पेमेंट रहेगा वो तीस हज़ार से दोस्तों शुरू हो जाएगा, ठीक है। और इसके बाद दोस्तों इसमें कुछ और भी अलाउंस दिया गया है, यानी कि अलाउंस को छोड़ के दोस्तों इसका पेमेंट जो है तीस हज़ार से शुरू हो जाएगा। उसके बाद अलाउंस को मिला के दोस्तों लगभग यहाँ पे लमसम अगर मानिएगा तो पैंतीस हज़ार प्लस आपकी सैलरी हो जाएगी शुरुआत में, ठीक है। चलिए यानी कि काफ़ी अच्छा पे स्केल है यहाँ पे। इसके बाद दोस्तों एक और चीज़ हम लोग यहाँ पे देखेंगे। यहाँ पे बताया गया है प्लेस ऑफ पोस्टिंग, यानी कि आपकी पोस्टिंग क्या होगी। तो दोस्तों आप लोग जिस क्षेत्र को चुनिएगा, ठीक है, आप लोग फॉर्म अप्लाई करते टाइम जिस सर्किल को चुनिएगा उसी सर्किल के अंदर जो आपका जो पोस्ट ऑफिस रहेगा उसी में आपकी पोस्टिंग यहाँ पे दी जाएगी, ठीक है। तो काफ़ी अच्छा है यहाँ पे। यहाँ पे जॉब प्रोफाइल के बारे में बताया गया। देखिए जॉब प्रोफाइल में यहाँ पे आप लोग यह डिटेल में भी पढ़ सकते हैं। थोड़ा सा मैं शॉर्टकट में बता दूं कि इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक, यानी कि दोस्तों आप लोग को ऑनलाइन जो पोस्ट पेमेंट जितनी भी बैंकिंग से संबंधित यहाँ पे पोस्ट ऑफिस में होती है कार्य, वो सारी कामें आपको यहाँ पे करनी पड़ेगी, ठीक है। चलिए चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। यहाँ पे देखिए आपकी एज लिमिट दिया गया है, यानी कि 20 से लेकर 35 साल का कोई भी कैंडिडेट जो है इस वैकेंसी को आराम से भर सकता है, ठीक है। चलिए चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे दिया गया है दोस्तों ऑनलाइन एग्जामिनेशन। ऑनलाइन एग्जामिनेशन यानी कि आप लोग का जो एग्जाम होगा उसमें किस किस टॉपिक से दोस्तों प्रश्न पूछे जाएंगे, ठीक है। तो देखिए इससे पहले जो दोस्तों जीडीएस की फॉर्म निकली थी उसमें दोस्तों कोई भी एग्जाम नहीं लिया गया था, ठीक है। डायरेक्ट जो मैट्रिक का आप लोग का परसेंटेज था उस हिसाब से वहाँ पर सिलेक्शन की बात कही गई थी, परंतु इसमें दोस्तों ऐसा कुछ नहीं कहा गया। इसमें बहुत ही अच्छी तरीके से इस चीज़ को दिया गया है कि आप लोग का पहले एग्जाम होगा उसके बाद जो आप लोग का सिलेक्शन होगा। जीडीएस में भी ऐसा करना चाहिए था, परंतु जीडीएस में ऐसा नहीं किया गया, ठीक है। परसेंटेज के हिसाब से वहाँ सिलेक्शन किया गया, वो जो कि बहुत ही खराब तरीके से दोस्तों वहाँ पर किया गया, परंतु यहाँ पे बहुत ही अच्छा है इस फॉर्म में। यहाँ पे देखिए आप लोग को क्या क्या प्रश्न यहाँ पे पूछे जाएंगे, थोड़ा सा हम लोग टॉपिक पे बात करते हैं।
देखिए अवेयरनेस अबाउट IPPB प्रोडक्ट्स, यानी कि दोस्तों जो IPPB यानी कि इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक से रिलेटेड 20 प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे, बैंकिंग से रिलेटेड आपसे 20 प्रश्न और पूछे जाएंगे। यहाँ पे देखिए जनरल अवेयरनेस है, यानी कि जीके और जीएस से आपके 15 प्रश्न रहने वाले हैं। इसके बाद देखिए कंप्यूटर अवेयरनेस, डिजिटल पेमेंट यानी बैंकिंग एंड टेलीकॉम अवेयरनेस से आपको यहाँ पे 20 प्रश्न पूछे जाएंगे, ठीक है। न्यूमेरिकल एबिलिटी, ठीक है, न्यूमेरिकल एबिलिटी से आप लोग को कितने प्रश्न है तो 20 प्रश्न है। रीजनिंग एबिलिटी से कितने प्रश्न है तो 15 प्रश्न है। और इंग्लिश लैंग्वेज से, ठीक है, इंग्लिश से आपके कितने प्रश्न है तो 10 प्रश्न है। प्रत्येक प्रश्न के दोस्तों यहाँ पे देखिए कि एक एक मार्क्स यहाँ पे आप लोग को दिया जाएगा, ठीक है, प्रत्येक के लिए एक एक मार्क्स दिया जाएगा। और यहाँ पे सबसे अच्छी बात है कि नेगेटिव मार्किंग यहाँ पे नहीं रखी गई, ठीक है, नो नेगेटिव मार्किंग यहाँ पे दिया गया है, नो नेगेटिव मार्किंग, यानी कि आप लोग अगर गलत भी करते हैं तो कोई भी नेगेटिव मार्किंग है नहीं। आप लोग एग्जाम में बैठिएगा तो 120 के 120 प्रश्न को आप लोग को बनाना है, ठीक है। चलिए बात करते हैं, देखिए मिनिमम जो क्वालिफाई, देखिए यहाँ पे जो है मिनिमम जो आप लोग का परसेंटेज रखा गया है क्वालिफाइंग की, ये 40% है, यानी कि 40% से आप लोग का अगर कम मार्क्स आता है तो ऐसे ही आप लोग डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे, यानी कि आपको परसेंटेज मिनिमम 40% लाना है और अधिक जितना भी आप लोग ला सकते हैं, ठीक है। चलिए यहाँ पे दोस्तों थोड़ा सा सिलेक्शन प्रोसेस की हम लोग अगर बात करें तो आप लोग का देखिए यहाँ पे एक एग्जामिनेशन लिया जाएगा, वो ऑनलाइन एग्जाम होगा, ठीक है। और उसके बाद आप लोग का एक डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन किया जाएगा। बस ये दो चीज़ें आप लोग को यहाँ पे रिक्वायर्ड मांगी गई है, ठीक है। चलिए चलिए दोस्तों अब हम लोग थोड़ा सा पोस्ट के ऊपर बात करते हैं, कौन से स्टेट में कितने पोस्ट यहाँ पे दिए गए हैं। तो यहाँ पे देखिए सबसे अधिक यहाँ पे बिहार का छिहत्तर पोस्ट दिखाई दे रहा है। इसके बाद देखिए यहाँ महाराष्ट्र का भी कितना है, इकहत्तर पोस्ट है। हम लोग का जो झारखंड है, यहाँ पे झारखंड दोस्तों है, झारखंड में कितना पोस्ट है तो यहाँ पे आठ पोस्ट है, ठीक है, आठ पोस्ट यहाँ पे झारखंड के लिए दिया गया। बाकी अदर स्टेट के लिए सबसे अधिक यहाँ पे उत्तर प्रदेश को दिया गया है, कितना दिया गया है तो चौरासी पोस्ट यहाँ पे उत्तर प्रदेश को दिया गया है, ठीक है। एग्जाम दोस्तों इसमें काफ़ी अच्छा है कि नेगेटिव मार्किंग नहीं है, तो आसानी से आप लोग एग्जाम में बैठ सकते हैं और एक सौ बीस का एक सौ बीस क्वेश्चन को आप लोग कर सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे यहाँ पे एक और इंपॉर्टेंट चीज़ है वो मैं आपको दिखाता हूँ। चलिए दोस्तों अब हम लोग यहाँ पे थोड़ा सा बात करते हैं कि एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, जो कि सबसे ज़रूरी होता है किसी भी वैकेंसी को भरने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या दिया गया है तो ग्रेजुएट, ठीक है, यानी कि ग्रेजुएशन लेवल का यहाँ पे आप लोग के पास अगर सर्टिफिकेट है तो आप लोग भर सकते हैं। परंतु यहाँ पे दिया गया है दोस्तों कि मिनिमम, ठीक है, minimum two years of experience GDS, यानी ग्रामीण डाक सेवक में आपका दो साल का एक्सपीरियंस भी यहाँ पे मांगा गया है इस वैकेंसी को भरने के लिए, ठीक है। तो ये भी चीज़ें ज़रूरी है यहाँ पे इस वैकेंसी को भरने के लिए। एक तो ग्रेजुएशन आपका होना चाहिए और साथ में आपका दो साल का जीडीएस का यहाँ पे एक्सपीरियंस होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे कुछ और इंपॉर्टेंट चीज़ें दी गई है दोस्तों। देखिए एप्लीकेशन फ़ी के बारे में यहाँ बताया गया है कि आप लोग जब इस फॉर्म को अप्लाई करिएगा तो आप लोग अगर जनरल है, ओबीसी है, ईडब्ल्यूएस है या फिर एससी, एसटी, पीएच कोई भी है, आप लोग को सात सौ रुपया दे के इस फॉर्म को अप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। साथ में मैंने आपको पहले ही बता दिया कि ये फॉर्म दस यहाँ पे शुरू हो गया है और बीस तारीख तक ये फॉर्म अप्लाई होगा, ठीक है। और यहाँ पे देखिए एग्जाम, सीबीटी एग्जाम डेट, ठीक है, ये जून महीने में ही आप लोगों को बता दिया जाएगा। इसमें बताया गया है कि सात से दस दिन के अंदर दोस्तों आप लोग को यहाँ पे बता दिया जाएगा कि आप लोग का एग्जाम जो है वो कब कंडक्ट कराया जाएगा, ठीक है। और एडमिट कार्ड जो है आप लोग का और एडमिट कार्ड जो है आप लोग का वो वो एग्जाम से दोस्तों ठीक एक सप्ताह पहले आप लोग को दे दिया जाएगा, ठीक है। तो काफ़ी अच्छा है यहाँ पे दोस्तों, आप लोग अगर चाहते हैं तो इस वैकेंसी को भरना तो आराम से भर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों वैकेंसी काफ़ी अच्छा है, झारखंड के लिए यहाँ पे आठ सीटें दी गई है। तो अगर आप लोग चाहते हैं इस वैकेंसी को भरना तो आसानी से भर सकते हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ पे सबसे अच्छा चीज़ है कि आपको अपना जो नज़दीकी पोस्ट ऑफिस है वहाँ पे आपको पोस्टिंग मिल सकती है। तो मैं एक और मज़ेदार वीडियो के साथ आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।